मैंने सोचा सुबह सुबह आपको एक गुड न्यूज़ दे दूं। सो हैप्पी sunday. एक वो sunday था जिस दिन हम लोगों ने सुशांत को लूज़ किया, आज एक ये sunday है जिस दिन NCB ने हमारा ट्रस्ट जो है रीगेन किया, रिया को समन किया and hopefully they are saying कि by night she might even get arrested. And एक बहुत बड़ा खुलासा होने वाला है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। उससे पहले मैं आपको बताती हूँ कि ये लोग अब कैसे विक्टिम गेम खेल रहे हैं। पहली बात तो इसका जो आ, वकील है मानशिंदे, वो कह रहा है कि अगर प्यार करने का गुनाह है आ, जेल जाना तो रिया जेल जाएगी। मुझे बताओ ये कौन सा प्यार करने का गुनाह है जहां वो कोर्ट में जाके ये गवाही देते हैं कि सुशांत की वजह से वो ड्रग्स प्रोक्योर कर रही थी, तब कि उसका नाम ड्रग्स के साथ 2017 से जुड़ा हुआ है। ये कौन सा प्यार है? इस तरीके से इनकी PR machinery लगती है। अब देखो श्रुति सेठ, ये दूसरी मरी हुई actress है समवेयर, पता नहीं मुझे तो लगा था मर चुकी है अभी तक, बट ये जिंदा है। अगेन ये भी इसी तरीके से कर रही है कि किस तरीके से रिया के ऊपर ये हो रहा है। सीरियसली तुम लोगों को एक परसेंट भी अफसोस नहीं है सुशांत के साथ क्या हुआ है? अब इन लोगों के पास जब मुद्दे ख़त्म हो जाते हैं, इन्हें लगता है कि दुनिया बहुत ही ज़्यादा सुशांत को जस्टिस दिलाने में लग चुकी है, अब उनको भटकाना पड़ेगा। तो सडनली इन्हें इकॉनमी, पेंडेमिक, कॉन्सिक्वेंसेस सब याद आ जाते हैं और इनको ये लगता है कि सबकी सब दुनिया India पता चला आ, लगी हुई है रिया को बर्न करने के लिए। तो मेरी माओ, जो ये हम लोगों ने अभियान चलाया है ये India को क्लीन करने के लिए ही चलाया है। सुशांत हमारा प्राइम वो है कि हमें उसे इंसाफ दिलाना है, बट उसके साथ में तुम जैसे लीचड़ों से हमें India को आज़ाद। सो इन सब लोगों को एक स्क्रिप्ट तैयार करके दी गई होती है और ये एक दूसरे की जो ट्वीट्स हैं उनको रीट्वीट्स करते रहते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ स्वरा भास्कर और rajdeep_sardesai। मतलब अगर कोई नीचता की कोई लिमिट है, इन दोनों ने वो भी पार कर रखी है। rajdeep_sardesai बोलता है कि आ, इसके बोलते अब इन्होंने ये जो है India ki janta को पागल बनाने का दूसरा तरीका, हम मिडिल क्लास फैमिली से हैं, मैं रिटायर्ड कर्नल हूँ, ठीक है, आर्मी का सर्जन हूँ, आपने मेरे बेटे को अगवा किया है, अब आप मेरी बेटी को लेके जाओगे। तो भाई तू उस टाइम कहाँ था जब सुशांत को इतना ब्रूटली murder किया इन लोगों ने? तब तुम्हें देश का बेटा देश की बेटी याद नहीं आते हैं? जब दिशा सालियान के साथ रेप हुआ उसको ऊपर, तो इन लोगों को पैसे मिलते हैं। अब आपको पता है कि बी ग्रेडेड actress जैसे shibanidandekar, Swara Bhaskar, ये सब के सब आपको पता है रिया को कितना फेवर कर रही हैं, क्योंकि जब हमाम में एक नंगा होगा तो सब नंगे होंगे। तो इसने बोला है कि India witness our lowest shameful witch hunt disgusting.
और ये दिखा रहे हैं कि इस तरीके से रिया को धक्का मुक्की से निकल के आना पड़ रहा है, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ इन लोगों की मार्केटिंग किस तरीके से पीआर चलती है। अब ये रिया की पालतू पिल्लिया shibanidandekar, वो क्या बोलती है, just look at this disgusting media vulturing. क्यों? जब ईडी ऑफिस गई थी तो मुंबई पुलिस ने बड़े अच्छे से इसको कॉर्डन ऑफ करा था चारों तरफ से, इसको आराम से निकलने दिया था प्रिंसेस की तरह। तो आज उन्होंने ये, आज उन्होंने ऐसे क्यों दिखाया? क्योंकि ये भी एक तरीके से इंसान को इमोशनल ब्लैकमेल करने का तरीका होता है। ये जनता को दिखा रहे हैं कि रिया के साथ कितना बुरा हो रहा है, बट जनता अब इतनी पागल नहीं है। जनता आप सबको, मैं इन सब fake celebrities से बोलना चाहती हूँ जिन्होंने रिया का साथ दिया, when you don't have the courage to fight for justice, at least don't defend the culprit. Movies में तो ये लोग करते हैं बड़ी-बड़ी बातें और असलियत में, रियलिटी में ये लोग वड़ा पाव खाते। जब आमिर खान ने बोला मुझे भारत में डर लगता है, नसीरुद्दीन शाह ने बोला मुझे भारत में डर लगता है, इन लोगों ने बोला मुझे, अ, भारत के टुकड़े टुकड़े करेंगे, तब कहाँ ये सूडो सेक्युलर लोग बाग थे, कहाँ ये बॉलीवुड के लोग बाग थे खिलाफ बोलने के लिए इनके, तब इनके कोई खिलाफ नहीं बोला गया। जैसे ही कंगना ने बोला मुझे मुंबई आते हुए डर लगता है, तो ये सब के सब बाहर निकल के आ गए बिल से। इस तरीके से इनकी पीआर machinery चलती है। आप लोगों को मैं याद दिला दूं, उद्धव सरकार रिया के साथ, मुंबई पुलिस रिया के साथ, बॉलीवुड माफिया रिया के साथ, बिका हुआ मीडिया रिया के साथ, सुशांत के साथ सिर्फ आप और मैं हैं। ये है एक बहुत बड़ा खुलासा। चौदह बड़े ए लिस्टर्स के नाम निकले हैं जो कि ड्रग डीलिंग में पाए गए हैं। सबसे पहले एकता कपूर, माधवन, जी हाँ मेरा फेवरेट एक्टर, अर्जुन रामपाल, राज कुंद्रा। अब, अब आपको पता चल गया होगा शिल्पा शेट्टी क्यों चुप थी, क्योंकि उसका पति इसमें था। सुजैन खान, जिन लोगों को नहीं पता, ऋतिक रोशन की बीबी है। मनीष मल्होत्रा डिजाइनर लेवल, रूमी जाफरी, साजिद नाडियावाला। और आपको पता है कि ऋतिक रोशन जो है, जिसका इतने सारे जिम हैं और बॉडी बिल्डिंग, वेट लिफ्टिंग सब पे ये बात करते हैं, ये ओनर हैं जिम चेन के मुंबई में, और इनका पार्टनर है Imtiaz Khatri. Imtiaz Khatri is the main drug dealer and also इस, ये एक मेन रूप है जो कि अंडरवर्ल्ड का सारा पैसा बॉलीवुड, क्रिकेट, जिम, इन सब चीज़ों में यूज। अब मैं लड़कियों से पहले ही माफ़ी मांग लूं, क्योंकि जिस इंसान को वो रोमांस का देवता मानती थी, जिसमें, जिसकी कमी वो अपने पतियों में ढूंढती थी कि काश हमारा पति शाहरुख खान जैसा रोमांटिक होता, उसने अपनी बीवी के साथ धोखा किया विथ प्रियंका चोपड़ा। यस पहले karanjohar के साथ भी उसके लिंक्स पाए गए हैं, रिश्ते, like being a gay partner. उसके बाद में प्रियंका चोपड़ा, एंड प्रियंका चोपड़ा और उसका बहुत बड़ा इशू हो गया था जिसकी वजह से गौरी खान उसको छोड़ने वाली थी। But just to settle everything up, Shahrukh Khan ने मेक श्योर करा कि उसका जो कंपेनियन है टॉनी अशाय, उससे बात करके हॉलीवुड में प्रियंका चोपड़ा को क्वांटिको दिलवाया गया। अदरवाइज आपको लगता है कि यहाँ से कोई बाहर जाके बिना स्ट्रगल के इतना बड़ा नाम कमा लेगा? सो, उसको पेंट हाउस भी प्रियंका चोपड़ा का शाहरुख।